यहाँ पर आपके सामने एक चैनल देख, इस चैनल पर जो वॉच टाइम है 1633 घंटे वॉच टाइम है। इस चैनल पर जब लास्ट 365 दिन में देखा तो इकहत्तर हजार आठ सौ छियासी घंटे वॉच टाइम है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चैनल पर लास्ट 90 दिन में एक हज़ार छियानवे वॉच टाइम है और अभी भी इस चैनल पर 1548 वॉच टाइम ही है। मोनेटाइज कैसे किया है वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने इनसे पूछा, इन्होंने यहाँ पर देखो लिखा है thanks, आपके वीडियो से नॉलेज मिली, बैंक बैलेंस जीरो हो गया था, इस वीडियो को देख रखा है। यहाँ पर इन्होंने कहा कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया है और अब आपकी वीडियो देखकर मुझे नॉलेज मिली और अब आप मुझे बताइए मैं क्या करूं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपका भी बहुत सारा कंसर्न होगा, आपकी भी बहुत सारी प्रॉब्लम होगी। आपकी ये भी प्रॉब्लम होगी कि आपका चैनल मोनेटाइज कैसे किया जाए, इनका चैनल कैसे मोनेटाइज हुआ reused content Aane ke bad, और आपका चैनल कैसे मोनेटाइज होगा reused content Aane ke bad. तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको कुछ बात करने वाला हूं 10 ऐसे पॉइंट में जो कि आपके चैनल से रिलेटेड है। आपको सिर्फ उस 10 पॉइंट में टिक करते जाना है कि कौन सी गलती आप कर रहे हो जो कि आपको अपने चैनल पर नहीं करनी है। अगर आपके चैनल पर रीयूज्ड कंटेंट आया है तो आपको इन 10 गलतियों में से कोई भी एक गलती जरूर कर रखी होगी तभी रीयूज्ड आया है। और अगर आपने इन 10 गलतियों में से कोई एक गलती कर रखी हो उसे गलती से हटा देना, उसे मत करना। और अगर आपने चैनल पर वो सब चीजें कर रखी हैं जो बताने वाला हूं तो उसे अब चेंज कर लेना, राइट। तो अब सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको जो जो चीजें बताऊं उसके पहले चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना एंड लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अब मैं स्टार्ट करता हूं, यहां पर आपको बातें बताता हूं एक एक करके। सबसे पहली जो बातें हैं, क्या आपने किसी का कंटेंट कॉपी किया है? आपके मन में कोई सवाल होगा तो मुझे जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, कंटेंट किसी का कॉपी किया है? अगर यस है तो वो कंटेंट आप डिलीट करिए या फिर प्राइवेट करिए। अगर डिलीट प्राइवेट नहीं करोगे तो आपके चैनल पर मोनेटाइजेशन ऑन नहीं होगा। पॉइंट नंबर 2, क्या आपने किसी सॉन्ग को कॉपी किया है? जैसे कि सॉन्ग मतलब यहां पर मैं ये बता दूं कि सॉन्ग का मतलब यहां पर यह नहीं कि बैकग्राउंड म्यूजिक, बैकग्राउंड म्यूजिक आप खूब लगाइए, अपनी आवाज के पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक खूब लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सॉन्ग का मतलब यह है कि आप किसी बॉलीवुड सॉन्ग को या फिर किसी हॉलीवुड सॉन्ग को या फिर कहीं का भी सॉन्ग हो जो दूसरे चैनल पर अपलोड है और एज it is आपने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है या फिर कुछ पिक्चर को उठाकर एडिट करके अपलोड कर दिया है, तो अगर ये काम किया है तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। क्या आप अपने चैनल पर स्टेटस की वीडियो अपलोड करते हैं, रिंगटोन की वीडियो अपलोड करते हैं? अगर आपका आंसर यहां पर यस है तो आप इस टाइप की वीडियो बंद करिए, नहीं तो आपका चैनल कभी मोनेटाइज नहीं होगा। अब आप ये भी कह रहे होंगे कि ऐसे तो बहुत सारे चैनल इसी टाइप के हैं जो मोनेटाइज हैं। मैं आपको यहां पर बता दूं, जिनके चैनल जब रडार में आ जाते हैं यूट्यूब के तो यूट्यूब रीयूज्ड भेज देता है। जिस दिन वो आपके जैसे जो वीडियो बना रहे हैं उनका चैनल रडार में आ गया ना यूट्यूब के, तो उसी दिन रीयूज्ड भेज देगा, चाहे 2 मिलियन हो, 4 मिलियन, 6 मिलियन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब यहां पर मैं आपको बता दूं, क्या आपने किसी का क्लिप यूज किया है?
क्लिप का मतलब यहां पर यह है कि आपकी वीडियो पांच मिनट की है, आपने किसी का क्लिप यूज कर लिया साढ़े चार मिनट तक, तो आधे मिनट में सिर्फ आपकी आवाज है स्टार्टिंग में और लास्ट में, और बीच में प्रॉपर क्लिप है, तो ऐसा चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। अब मैं आपको आगे भी बता दूं कि बहुत लोग गलती करते हैं, बहुत बड़ी गलती करते हैं जिसकी वजह से रीयूज्ड आता है। वो सबसे बड़ी गलती ये करते हैं, टीवी सीरियल अपलोड कर देते हैं एज it is. YouTube पर अगर आप TV serial as it is upload करोगे कभी भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, ये बात ध्यान रखना अगर आप ये गलती करते हो तो। अब आपको बताता हूं, बहुत लोग एक गलती और भी बहुत ज्यादा कर रहे हैं, आजकल ट्रेंड में चल रहा है, और फिर उसके बाद उन्हें पता नहीं होता, फिर रीयूज्ड आ जाता है। ये जो गलती मैं बता रहा हूं, ये गलती ये है कि दूसरे का जो भागवत गीता या फिर रामायण पुराण और कहीं पर भी प्रवचन हो रहा है और जो वायरल कंटेंट है उनको जाकर शूट करते हैं और फिर अपलोड कर देते हैं। मैं आपको बता दूं, जिनका भी आप शूट करते हो अपने मोबाइल में, उनका ऑलरेडी यूट्यूब पर चैनल होता है और उनकी वीडियो आप अगर अपने चैनल पर अपलोड करोगे तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, वो रीयूज्ड में आएगा। इस बात को ध्यान रखना। बहुत लोग क्या करते हैं, पुरानी सीडी कैसेट रखी होती है, आ, किसी के यहाँ सत्संग में गए हैं, उसको रिकॉर्ड करके फिर अपलोड कर दिया, नहीं करना है। ऐसी गलती प्लीज मत करिए, अगर आप ऐसे करेंगे तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। अब आगे आपको बताता हूं, बहुत लोग ये भी कहते हैं क्या रिप्लाई करने से पहले, जैसे आपको रीअप्लाई अगर करना है तो रीयूज्ड आया उसके बाद रीअप्लाई करना है तो उसके पहले वीडियो को डिलीट करूं या प्राइवेट करूं। देखो, डिलीट करोगे या प्राइवेट करोगे ये आपके ऊपर है। डिलीट भी कर सकते हो, प्राइवेट भी कर सकते हो। अगर डिलीट करोगे तो 10-15% ज्यादा चांस होता है कि मोनेटाइज जल्दी हो जाए, प्राइवेट करोगे तो 10-15% कम होता है कि मोनेटाइज हो जाए। लेकिन प्राइवेट करने से एक बेनिफिट ये भी होगा कि आपकी वीडियो सेफ रहेंगी। अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होता है तो आप उस प्राइवेट वीडियो को दोबारा से पब्लिक कर दोगे और उससे फिर आपकी वीडियो पर इंगेजमेंट बढ़ती रहेगी, आपकी ऑडियंस बढ़ती रहेगी, आपके सब्सक्राइबर बढ़ते रहेंगे। लेकिन यही अगर आप जैसे डिलीट कर दिया तब तो आपकी इंगेजमेंट डाउन हो जाएगी, राइट। तो ये बात ध्यान रखना। अब आगे यहां पर बात करते हैं, क्या रीअप्लाई करने के बाद अगर वॉच टाइम घट जाता है तो क्या दिक्कत आएगी, और अगर दिक्कत आएगी तो क्या दिक्कत आएगी, और अगर दिक्कत नहीं आएगी तो क्यों नहीं आएगी। देखो, वॉच टाइम यूट्यूब कहता है कि जब आपका 4000 घंटे कंप्लीट होगा तभी आप अप्लाई कर पाएंगे मोनेटाइजेशन के लिए। जब आपने अपने चैनल को मोनेटाइज के लिए अप्लाई कर दिया है तब तो आपके चैनल पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, यूट्यूब की गाइडलाइन को फॉलो करके आपने अप्लाई किया है। अप्लाई करने के बाद अब आपके चैनल पर कोई भी दिक्कत नहीं होगी, राइट, ये बात ध्यान रखना। अप्लाई करने के बाद आपका अगर वॉच टाइम कम भी होता है तब भी यूट्यूब मोनेटाइज कर देता है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैंने ऐसे चैनल मोनेटाइज कराए हैं, 100 में से 80 चैनल मोनेटाइज होते हैं, ठीक है। उसमें से 10-20 चैनल अगर मोनेटाइज नहीं होते तो ये मत कहना कि नहीं होता है, क्योंकि 80 चैनल मोनेटाइज होते हैं, मैंने खुद कराए हैं ऐसे। बहुत लोग ये कहते हैं कि भैया बता दो कुछ ऐसी टेक्निक कि क्या करूं मैं कि एक दिन में ही रीयूज्ड कंटेंट अगर आया हुआ है तो मेरे चैनल मोनेटाइज हो जाए। एक दिन में मैं, मैं 90 दिन वेट नहीं कर पाऊंगा, मैं यूट्यूब की रीयूज्ड कंटेंट पॉलिसी का वेट नहीं कर सकता। I can't wait, I can't डिले फॉर मोनेटाइजेशन, तो please how can I fix it. तो मैं आपको बताता हूं, आप एक काम कर सकते हैं कि अगर आपका चैनल एक दिन में मोनेटाइज कराना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक काम करना, जब भी आपके चैनल पर रीयूज्ड आ जाए तो आप सारी रीयूज्ड वाली वीडियो को डिलीट कर देना या फिर प्राइवेट कर लेना। उसके बाद यूट्यूब पर यूट्यूब पर आपको मैसेज करना होगा, यूट्यूब टीम से बात करनी होगी चैट करके। चैट करके अगर बात नहीं कर पाते हो तो आप Twitter का यूज करो, Twitter पर जाओ, एट द रेट लगाओ, टीम यूट्यूब लिखो और वहां पर अपना पूरा मैसेज डाल दो। पूरा मैसेज टाइप करने के लिए आपको टाइप करके डाल देना, या फिर आप मुझे Twitter पर फॉलो कर लो, मैं वहां पर बहुत सारे लोगों के चैनल को मोनेटाइज कराता रहता हूं, तो फिर वो टेक्स्ट भी कॉपी करके डाल सकते हो। अब तो ये बात हो गई जो मैंने आपको सारी चीजें बताई, लेकिन अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि स्टार्टिंग में जो मैंने आपको चैट दिखाया वो व्हाट्सएप पर वो हमसे कैसे जुड़े। अगर आपको जुड़ना है तो आप कैसे जुड़ सकते हैं, आपके मन में सवाल होगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारी पेड मेंबरशिप ले सकते हैं। पेड मेंबरशिप Instagram पर दी जाती है, वीडियो कॉल के बाद दी जाती है। जब आप मुझसे वीडियो कॉल करते हैं तब मैं पेड मेंबरशिप देता हूं। उसके बाद आपको व्हाट्सएप नंबर प्रोवाइड करता हूं और व्हाट्सएप पर आपसे डिस्कस करता हूं। दोस्तों यहां पर मैं आपको एक बात और बता दूं कि आज तक हमने 500 से ज्यादा चैनल मोनेटाइज कराए हैं, उनमें से 300 से ज्यादा चैनल रीयूज्ड कंटेंट वाले थे और 100-200 चैनल ऐसे थे जिस पर हमने अपील वीडियो से मोनेटाइज कराए हैं, कुछ पर वॉच टाइम से कराए हैं। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम है आपका, खास तौर पर reused content की, तो आप हमारी पेड मेंबरशिप जरूर लीजिए। पेड मेंबरशिप लेने में आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे, जैसे कि आपके चैनल का tag, title, description, meta data, reused content, repeated content और क्या यूट्यूब पर अपलोड करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे काम करना चाहिए, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। ये वो सारी जानकारी आपको हमारी मेंबरशिप में मिलती है। हम मेंबरशिप में टाइम टू टाइम आपके चैनल को देखते रहते हैं। अगर आप हमें मैसेज नहीं भी करते तब भी हम आपको रिप्लाई टाइम टू टाइम करने की कोशिश करते हैं, हम आपको मैसेज करने की कोशिश करते हैं जिससे कि आपकी प्रॉब्लम फाइंड हो और आपका चैनल जल्दी मोनेटाइज हो। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो, आज पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यूट्यूब से रिलेटेड हम यहां पर हर एक वीडियो प्रोवाइड करते रहते हैं। मैं मिलूंगा कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का बहुत ख्याल रखिए। Wish you all the very best. Thank you very much for watching this video.